हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं CUET के जो है कंपटीशन लेवल के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप CUET का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, इसके बारे में मैंने आपको पहले भी अपडेट दिया था। अगर आपका एग्ज़ाम फ़ेज़ टू में है तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि अगर आपका टारगेट, जैसे कि आपका टारगेट अगर दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ है, जामिया मिलिया इस्लामिया है, जेएनयू है, तो कंपटीशन लेवल के बारे में अगर हम बात करें तो अच्छा खासा कंपटीशन लेवल है। तो अगर हम देखें, इसमें मैं आपको कुछ कोर्सेज़ के बारे में बता दूं तो दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस अगर हम बात करें तो दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में बहुत सारे बच्चे इंटरेस्टेड हैं एडमिशन्स के लिए। अगर हम देखें बी ऑनर्स इकोनॉमिक्स के लिए तो एप्लीकेशन आप देखेंगे सिक्सटी टू थाउजेंड अप्रॉक्स और एक सीट्स के लिए twenty two point eight candidates fight करने वाले हैं। वही देखें हम बी ऑनर्स हिस्ट्री के लिए तो approximately seventy thousand application, B honours English के लिए वन लाख एप्लीकेशन, तो यानी एक सीट्स के लिए आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितने कैंडिडेट्स हैं। वही अगर हम देखें जेएनयू में, जेएनयू में आपको पता है काफ़ी सारी फॉरेन लैंग्वेजेस हैं, तो बी ऑनर्स फ्रेंच में आप देखेंगे एप्लीकेशन ट्वेंटी थाउजेंड प्लस एप्लीकेशन है और सीट्स कितनी है, सिर्फ और सिर्फ फोर्टी एट। एक सीट्स के लिए अगर हम बात करें तो कितने कैंडिडेट्स फाइट करने वाले हैं, फोर थर्टी। तो यानी फोर थर्टी कैंडिडेट में से एक कैंडिडेट्स को एडमिशन दिया जाएगा। तो ये देख सकते हैं लैंग्वेज में। जामिया मिलिया इस्लामिया में भी देखेंगे आप बी ऑनर्स इकोनॉमिक्स के लिए थर्टी टू थाउजेंड प्लस एप्लीकेशन है और एक सीट के लिए सिक्स हंड्रेड सेवन कैंडिडेट्स। और सबसे ज़्यादा कंपटीशन अगर हम बात करें तो बीएससी बायोटेक्नोलॉजी one thousand thirty two, one या अंदाज़ा लगा लीजिए, यानी वन थाउजेंड में से सिर्फ एक बच्चे को एडमिशन मिलेगा क्योंकि थर्टी सिक्स थाउजेंड अप्रॉक्स एप्लीकेशंस हैं। वही अगर आप देखेंगे doctor B R Ambedkar university में सबसे ज़्यादा कंपटीशन है बीबीए में, यानी एक सीट्स के लिए नाइन हंड्रेड टेन कैंडिडेट्स फाइट करने वाले हैं। तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन है कई यूनिवर्सिटीज़ में, तो आपका जो भी यूनिवर्सिटीज़ टारगेट है बहुत अच्छे से फेज़ टू एग्ज़ाम्स अटेम्प्ट करके आएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो भी यूनिवर्सिटीज़ आपका टारगेट है उस यूनिवर्सिटीज़ का आपको अलग से काउंसलिंग का फॉर्म भी भरना पड़ेगा, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे जैसे जिस जिस यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म आता रहेगा आपको वीडियो बना के अपडेट किया जाएगा। Thank you.